ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे hema ke vrat katha upay चैनल में स्वागत है। दर्शकों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं धन प्राप्ति के अचूक उपाय। अगर धन से जुड़ी समस्या है तो आजमाएं ये चार चमत्कारी उपाय, चमकेगी आपकी किस्मत। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस कर लें हमारी इसी तरह की उपाय और कथा की वीडियो प्राप्त करने के लिए। देखो, धन की आवश्यकता सभी लोगों को रहती है। कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ति के कई प्रयास के बाद भी धन जुड़ी समस्या बनी रहती है और कई बार स्थिति ऐसी हो जाती है व्यक्ति को अपनी जमा पूंजी भी खर्च करनी पड़ जाती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपके आस मतलब पास पैसा नहीं रुकता, धन जमा करने में मुश्किलें आती हैं, तो आज के दिन यानी कि किसी भी दिन आप इस उपाय को करें, आपके जीवन की आर्थिक समस्याएं दूर हो जाएंगी। धन समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए यह उपाय आपको अवश्य करनी चाहिए, बहुत ही जल्दी इसके लाभ मिलते हैं। अब आपको करना क्या है, ध्यान से सुने। लेकिन देखो, हम यही कहेंगे, जब भी आप उपाय करते हैं ना तो पूरी निष्ठा से करें। मन में ये ना लाएं कि हम इस उपाय को कर रहे हैं इससे कुछ नहीं होगा। उपाय आपको पूरी निष्ठा से करना है, उसका परिणाम आपको ज़रूर मिलेगा, उसका फल आपको मिलेगा। धन प्राप्ति के लिए आपको ये उपाय करना है। देखो, हिंदू धर्म में माता लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है, इसलिए माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आप प्रतिदिन 11 दिन तक माता लक्ष्मी को एक लाल कलर का फूल लें और जब सुबह होती है तो माता लक्ष्मी को अर्पित करें। सुबह के समय आपको घर की पूजा स्थल में माता लक्ष्मी की प्रतिमा या तस्वीर के सामने लाल पुष्प अर्पित करना है। साथ ही दूध से बनी मिठाई का भोग उनको लगाना है। ऐसा ऐसा माना जाता है कि इस उपाय को करने से धन से जुड़ी समस्या आपकी सारी दूर हो जाएंगी और आपके जीवन में कभी भी आर्थिक तंगी नहीं आएगी। आपका धन भी रुकेगा और आपको बरकत भी होगी इस उपाय को करने। सिर्फ आप 11 दिन इसको करके देखें, आप 11 दिन लगातार इसको करें, एक संडे को बीच में छोड़ दीजिए, ठीक है। इसको उपाय को करना है आपको। जब आप पुष्प चढ़ा रहे हो तो उस पर एक इत्र जरूर आपको छिड़कना है, क्योंकि देवियों को इत्र बहुत ही पसंद है, माता लक्ष्मी को बहुत पसंद है। दूसरा उपाय, अगर आप पीपल के एक पत्ते पर एक पीपल का पत्ता ले लें और उस पर राम लिखना है आपको 5 बार, उसे किसी भी हनुमान मंदिर में 5 मंगलवार या 5 शनिवार आप चढ़ाओगे तो धन लाभ के योग बनते हैं। पीपल के पत्ते पर एक मिठाई भी आपको रखनी है, आप मिठाई चाहे कुछ भी रख दीजिए। और कहा जाता है कि इस उपाय को करने से व्यक्ति को अचानक से धन की प्राप्ति होती है। इस बात पर आप ये समझें कि हम जो बात कह रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं, आपको जो उपाय बता रहे हैं इससे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है। इस उपाय को आप करें, पांच मंगलवार या पांच शनिवार आप कर सकते हैं इस उपाय को। तीसरा उपाय, धन से जुड़ी परेशानी अगर आपके जीवन में लगातार चलती आ रही है तो आपको क्या करना है, पांच काली मिर्च के दाने लेकर उन्हें अपने सिर पर सिर पर से बारह ग्यारह बार घुमाना है और इसके बाद इन दानों को, चारों दानों को चारों दिशाओं में फेंक देना है। पांचवें दाने को आकाश की ओर आपको उछालना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस उपाय को करने से धन से जुड़ी बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है। साथ ही ये उपाय आपके संचित धन में भी वृद्धि करने वाला है। आपको चार दाने लेने हैं और अपने सिर के ऊपर से उनको उछाल लेना है और पांचवा दाना आपको अलग से लेना है जो कि आपको आसमान की तरफ फेंकना है। इस उपाय को आप छत पे कर सकते हैं, किसी को नज़र ना पड़े। फिर देखना आपके घर में धन कैसे नहीं रुकता है। जय श्री कृष्ण।